उने यही बताया कि हॉस्पिटल में मतलब आईशमान के तहत इलाज नहीं किया जाता है क्योंकि गोवर्मेंट से जो फांड आता है वो बहुत ही कम आता है हमारे पेसा जादा लगता है और सरकार हमें कम देती है देरी से देती है और हमारी काफी रिक्वेस्ट और करने के बा साथ साथ बहुत सारे लोगी जो परेशान हो रहें उनको भी नहीं दिया है कौन-कौन लोग थे क्या का बात हुई आपके उनसे एक पेशिंट आया थे जाद गाइडर बार से और वो उनको सिंटी स्कीन वगरा करने का बोला है तो उन्होंने भी बोला था कि वो भी बेंट कर दिया कि वो कल तक तो आग भी खोल रहते हैं उन्होंने वीचर पर भी बिठाया तो आज सटली सुबह से मतलब इस ती इतनी गड़ब हो गई कि वह आग भी नी कुल रहे है तो कुल्मिला के आईश्मान युजना की अखिकत जो है वो गलत है मतलब मोदी जी गरीबों को मतलब इसे लाब पोचेगा और हर इंसान बड़े होस्पिटल में इलाज करवा सकता है अपने पेशेंट का किसी भी बीमारी का लेकिन यहां अस्पिटाल में आकर देखते हैं तो यह हकीकत कुछ और रहती है जिन से बात हुई आपकी और उन्होंने मना की जो एमडी मेडे में पद्मा मिश्रा वो यहां की एमडी उन्होंने तो डारेटली मना ही कर दिया कि हम नहीं करेंगे और अकाउंटेंट भी जैसे रोज जो बीलिंग होती है वो तो हम करी रहे थे हमने केसी भी वेवस्ता करक एक दो लाख रुपे तक का उधार करके कुछ भी ऐसा करके पतब उनका इलाज करवाय रिष्टोदारों से लिया लेकिन अगर थोड़ी सी यह मदद और मिल जाती है शायद हमारे फादर के लिए हम और लंबी लड़ाई लड़ने तो हो सकता वो आज सही होते और उनकी तप्यात मतलब में तो पूरा जिम्मेदार हॉस्पिटल बालों को मानूंगे जैसा ही उन लोगों को लगा कि यह मोद यह यह जना के लिए जो डाल रहे हैं आईश्मानी योजना के लिए तुन्होंने फादर को उल्टा और बीमारी कर दिया और इवन पेरिलाइ करी थी और